एक बार टोडर मन ने अपनी मा से यही कह था कि मा तू हर बात पर कहती रहती हैं कि मा का करजा नहीं उतर सकता, मा का करजा नहीं उतर सकता चल आज तेरा सारा करजा उतारूँगा, बता, कितना करजा है तेरा तुझे सोना दू, चांदी दू, हीरे दू, जवाराद दू, रूपया दू, पैसा दू, क्या दू पर तू अपना करजा ले और मुझे अपनी इस बात से मुट्त कर मैं नहीं सुनना चाहता कि तूने क्या किया मेरे लिए माने का बेटे अगर करजाई उतारना है मा का तो चल सोने चांदी रूपे पैसे थे तो करजा उतरेगा नि तू एक काम कर आज रात तू मेरे पास ही सो जा करजा उतर जाएगा इसने का एक रात सोने से कैसे करजा उतर जाएगा बोले कोई दिक्कत नी मेरी नजर में उतर जाएगा तो सोजा केते हैं जब टोडर मल की माता जी ने उसे ये कहा तो रात्री में टोडर मल उस दिन अपनी मा के कक्ष में लेट गया और जब मा के कक्ष में लेटा तो कहते हैं जैसे ही मा ने देखा बेटे को नीद आनी शुरू हुई है तुरंत हिला दिया और हिला के बोली बेटा एक गिलास पानी ला देगा अब ये तो शद्धा के वसी भूत होकर कि आज करजा उतारने की फिराक में लेटा था जैसे ही मा ने कहा कि बेटे पानी ला देगा ये तुरंत कहता है हां माता जी बिलकुल उठा एक गिलास पानी लेके आया और बड़ी शद्धा से मेरी मातों दोनों हाथों से वो पानी मा को दे दिया मा लो जल ग्रहन करो कहते मा ने एक गुट जल पिया और बाकी का जितना भी पानी पातर में बचा हुआ था सारा का सारा जिदर टोडर मन लेटा हुआ था उस तरफ डाल दिया इसे गुसा तो बहुत आया पर इसने बहुत आराम से पूछा मा ये क्या कर रही हो तुम इसने का रे बेटे गलती हो गई कोई बात नहीं बुडापा है गिर गया हाथ से लेट जा पागल है गिले बिस्तर में लेटा जाएगा क्या माने का बेटे कोई बात नहीं लेट जा करता रहा और बहुत देर के बाद जाकर के इसकी आखे मिचनी शुरू हुई भारी हुई आखे नीन्द में आ करके गह रहा मा फिर देख रही थी जैसे ही आख बंद की मा ने फिर इला दिया बेटे पानी अब की बार वो जो पहले वाली श्रद्धा थी ना वो कम हो गई पहले उठा था तो कहा था हां माता जी लाता हूँ अब की बार कहता है मा पानी बोले हां क्या भी तो पिया था तुने के बेटे प्यास लगी है पानी पे भी रोक लगाएगा क्या उठा पानी ले क्या ले पकड मा दो हाथ भी गए मा जी भी गया ले पकड मा मा ने एक घूट पानी प्यार बाकी का पानी सारा फिर इसके बिस्तर पर गिरा दिया इसने का मा तेरा हो गया दिमाग खराब तू हो गई पागल बार बार मेरा बिस्तर गीला कर रही है एक रात सुला करके क्या करजा उतारेगी मैंने तो मोत खरीद ली पागल था मैं जो तेरा करजा उतारने चला था सत्तर बाते मा को सुना दी मा चुपचाप सुनकर के भी सेहन कर गई और फिर भी बड़े प्यार से का बेटे कोई बात नहीं तू लेट जारा मैं से कोई दिक्कत लेटा अब की बार और बिस्तर गीला था बहुत देर तक नीद नियाई पर कहते हैं जब कई घंटों के बाद घेर लिया पूरी तरह नीद ने और फिर से आखे बंद करने को हुआ तो माता ने फिर हिला दिया पकड़के बेटे पानी ओहो अब की बार तो चिला करके उठा और मा पर जलाते वे कहता है मा क्या खाके सोई थी रात ये बता पहले कुए में जाए तेरा करजा मुझे नी उतारना मैं जा रहा हूं उपने कमडे में माने कान पकड़के खीच के थपड़ मारा बोले तु मेरा करजा उतारने चला था तू एक रात मेरे कमरे में सो गया और मैंने तेरा बिस्तर गीला करके दो बार पानी मांग लिया तो तू भाग रहा है आरे जब तू छोटा था तेरा बिस्तर तो पानी से गीला है पर तू अपनी गंदगी से मेरे बिस्तर को गीला करता था और देख एक मा का त्याग मैं उस गीले बिस्तर में खुद लेटती थी और तुझे सूखे में लिटाती थी इधर बिस्तर गीला कर दिया तो इधर लिटा लिया इधर बिस्तर गीला कर दिया तो तुझे अपने सीने पर लुटा लिया मैं सारी रात तेरी गंदगी में लेटती थी पर कभी तुझे उठा करके पहेका नहीं मैंने दो बर पानी माँगा तो तुझे क्रोद आ रहा है तु रात में कभी पानी मांगता कभी दूद मांगता कभी नई सोता तो सारी रात सीनें से लगा करके आंगर में टैलती रहती ती तुमा का करजा उतारेगा बेटे एक जनम तो छोड़ू कहीं जनम भी ले ले पर मा का करजा उतार नहीं सकता और किसी को अगर उतारना भी हो तो देखो माबाप का रिंड तो माबाप बन के ही पता लगता है द्यांग रखे लाओ इसलिए कहीं जगे जब उलादी ये बोल देती है न कि तुमने हमारे लिए किया क्या है तो समझदार माबाप कहते हैं अपनी उलादों से बेटे हमने तो तेरे लिए इतना कर भी दिया जिस दिन अपनों के लिए कर देगा उस दिन बता देगा